StudyIQ Bank and SSC, शुरुआत से सफलता तक।
Welcome to StudyIQ Bank and SSC YouTube channel. I hope सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। और SSC CHSL 2024 को ध्यान में रखते हुए हमने 40 डेज सीरीज शुरू की है। So in that 40 days sessions I will be covering the entire syllabus of English और सिर्फ टू the point बात होगी, जो एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है वो सारी चीज़ें डिस्कस होंगी। मैंने आपको पहले भी बताया था कि uh, ये सेशंस आपको किस तरह से बेनिफिट देंगे। पार्ट वन ऑलरेडी हो चुका है, this is second part. Also इस सेशन में आपको मैं बताऊंगा हमने जो मैंने एक्चुअली प्लान डिवाइस किया है, तो डे वाइज शेड्यूल आपको मैं दिखा देता हूं कि कैसे चीजों को प्रोसीड करेंगे, एंड it is here. तो डे वन पे ऑलरेडी हमने प्रीवियस ईयर पेपर का डिस्कशन 2023 में जो कंडक्ट कराया गया था वो डिस्कशन हो चुका है। डे टू अगेन आज भी हम 2023 में कंडक्ट कराए गए एग्जामिनेशन का डिस्कशन करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट जो सेशन होगा मतलब डे थ्री, फिर यहां से हम नाउन्स यानी ग्रामर जो टॉपिक वाइज है वो हम स्टार्ट करेंगे। टॉपिक वाइज चैप्टर्स होंगे। So noun part one, part two, then part one pronoun part one, फिर पार्ट टू, फिर adjective part one, part two. So इस तरह से पूरा ग्रामर कवर करेंगे, ठीक है। And then subject verb like topic wise ही चल रहे हैं, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट, फिर verb part one, part two, part three, इस तरह से वर्ब का पूरा जो चैप्टर है including the previous year questions and practice questions, जिस तरह से क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं वो सब हम देखेंगे। इसके बाद में वॉइस, नरेशन, ठीक है, फिर fill in the blanks, spot the error, parajumbles, then this is something special, superfluous expressions, ये वोकैबुलरी पार्ट का बहुत क्रूशियल एस्पेक्ट है। फिर वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस तीन दिन हम डिस्कस करेंगे, फिर synonyms and antonyms and then idioms and phrases. तो इस तरह से हम पूरा का पूरा एग्जामिनेशन यहां पर कवर करने वाले हैं। इसके बाद में मैं कुछ स्पेशल सेशंस भी लाऊंगा जिसमें reading comprehension, right, reading comprehension and cloze test, ये टॉपिक्स भी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये 40 डेज का शेड्यूल आपके सामने है, हर एक चीज कराई जाएगी। आपको बस एक चीज करनी है that you do not have to miss even a single session. आपको बस लगातार क्लासेस को अटेंड करना है, जो नोट्स बताए जाएंगे वो नोट्स आपको करने हैं और कुछ नहीं करना है, ठीक है, that's it. तो चलिए फिर आज की क्लास शुरू करते हैं। आज हम एग्जामिनेशन जो 2023 में डिस्कस हुआ था, मतलब the examination which was conducted on 17th of August 2023, shift one का पेपर हम डिस्कस करेंगे, प्रीवियस ईयर पेपर है। तो क्वेश्चन नंबर वन यहां से शुरू होता है, आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है पहले डायरेक्शंस को and then we will proceed with the solution. एक चीज और है कि इस सेशन में आपको सबसे ज्यादा फोकस इस बात पे करना है कि मैं उस क्वेश्चन को किस अप्रोच से अटेम्प्ट कर रहा हूं।
क्योंकि एग्जामिनेशन में क्या होता है ना, कई बार जरूरी नहीं है आपको हर क्वेश्चन का या हर वर्ड का मीनिंग पता ही हो। तो एग्जाम में आपको तब भी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है even when you do not know the right answer. तो this is all about strategy. तो जिस अप्रोच से मैं क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा हूं आपको वो ध्यान रखना है। चलिए शुरू करते हैं। The question number one says select the most appropriate meaning of the given idiom. तो एक ईडियम गिवन है और आपको बताना है कि इसका जो सबसे अप्रोप्रिएट ईडियम का मीनिंग जो है वो क्या हो सकता है। It is given to throw cold water on. ठीक है, अब ऑप्शंस अगर ध्यान से देखो, to show indifference, encourage, rinse thoroughly और टॉक नाइसली। अब बड़े ध्यान से समझना, कभी भी कोई ईडियम अगर आता है तो उसके दो कॉन्टेक्स्ट होते हैं। एक मीनिंग होता है फिजिकल और एक मीनिंग होता है एब्स्ट्रैक्ट। क्या आप बात को समझ पा रहे हैं? ठीक है, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि कभी भी फिजिकल कॉन्टेक्स्ट वाला मीनिंग कभी भी राइट आंसर नहीं होगा। अगर कहीं पर एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म दी है तो वही राइट आंसर होगा। इसको मैं एक एग्जांपल के माध्यम से समझाता हूं। एक ईडियम होता है to add fuel to the fire, add fuel to the fire. तो इसका बहुत ध्यान से समझिएगा, इसका फिजिकल कॉन्टेक्स्ट क्या हुआ। अगर किसी भी ऑप्शन में फायर या ऑयल या फ्यूल दिया हो तो वो आंसर आप बिल्कुल वो ऑप्शन तुरंत एलिमिनेट कर देंगे, वो उसको काट देंगे, वो आंसर हो ही नहीं सकता। अब इसका एब्स्ट्रैक्ट कॉन्टेक्स्ट क्या है, जब आप आग में घी डालते हो या तेल डालते हो तो क्या होता है, आग और ज्यादा बढ़ जाती है। तो इसका एब्स्ट्रैक्ट कॉन्टेक्स्ट हुआ टू एग्रावेट और increase something, specially something unpleasant. तो हम बोलेंगे एग्रावेट। जब किसी बात को बढ़ावा दिया जाए, एग्रावेट भी कहते हैं हम, एग्जैजरेट भी कहते हैं। तो बात को बढ़ावा देना, ये इसका एब्स्ट्रैक्ट मीनिंग होगा। तो ईडियम्स में जब भी आप टिक करोगे एब्स्ट्रैक्ट मीनिंग्स पे टिक करोगे। Is this thing clear? अब आते हैं यहाँ पर to cold, to throw cold water. अब अगर किसी पे ठंडा पानी डालोगे, पहली बात तो पानी डालना ही अपने आप में एक नेगेटिव एक्टिविटी है, क्यों ही डालोगे, करेक्ट। तो देखो कोल्ड वाटर लिखा है टू शो इनडिफरेंस। इनडिफरेंस का मतलब है कि एक नेगेटिव या एक you know एक ऐसा फीलिंग को एक्सप्रेस करना जिसमें आपको सामने वाले की फीलिंग से कोई फर्क ही नहीं पड़ता। तो this can be an answer. तो एनकरेज ये पॉजिटिव है, जबकि इसका मीनिंग नेगेटिव था तो ये नहीं होगा। टू रिंस थोरोली, रिंस का मतलब होता है कपड़े आप जब सुखाते हो धुलते हो तो उसको, तो ये तो बिल्कुल भी नहीं होगा क्योंकि ये फिजिकल कॉन्टेक्स्ट में है। टू टॉक नाइसली ये पॉजिटिव है, जबकि ईडियम जो है वो नेगेटिव साउंड कर रहा है, तो ये भी इसका आंसर नहीं होगा। तो right answer is option number one. तो ये स्ट्रैटेजी होनी चाहिए जिसके मदद से आपको क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। ठीक है, 2023 17 अगस्त शिफ्ट वन ये हम डिस्कस कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं।
डायरेक्शंस को बहुत ध्यान से पढ़िएगा। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आप, आपको बताना है एंड ये डिटेल दी हुई है। तो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बेसिकली क्या होता है, नॉर्मली एक वर्ड का मीनिंग आपको पता करना होता है, but one word substitution is just like meaning to word, meaning दे देंगे और आपको वर्ड का पता लगाना होगा, ठीक है। So meaning is unpleasantly rough, sharp, specially to the senses और क्रूअल। तो ये थोड़ा नेगेटिव कॉन्टेक्स्ट आ रहा है, राइट, नेगेटिविटी साउंड कर रही है। Haslet, no, this should not be. क्या होता है एग्जैक्टली मैं बता दूंगा। Haslet is basically it is a type of loaf of bread, bread होता है बट जिसमें पोक वगैरह मतलब बनता है। मैं इंडिया में यूजुअली नहीं होता है, ये बाहर ज्यादा होता है। हार्ट हम बोलते हैं एक डियर का जो बच्चा होता है, मेल डियर, ठीक है ना, डियर जो हिरन होता है, तो हिरन का बच्चा अगर मेल है अराउंड पांच छह साल का, तो उसको हम हार्ट कहते हैं। इसी को हम स्टैग भी कहते हैं। तो ये भी राइट आंसर नहीं होगा। राइट आंसर यहाँ पे बनेगा हार्श, क्योंकि हैश हैस्प होता है बेसिकली दरवाजे में लगाई जाने वाली कुंडी। अच्छा देखो, मैंने इस क्लास से क्या करा है ना, आपके लिए स्पेशल चीजें ऐड कर दी हैं। जैसे ये जो वर्ड्स है तो मैंने आपको एकदम एग्जैक्टली दिखाने की कोशिश की है कि एग्जैक्टली क्या होगा। So this is called haslet, ठीक है। ये ब्रेड टाइप का होता है जो बनता है पोर्क से, यानी सुअर के मांस से। Then this is called stag और हार्ट, ये है H A R T hart. Then this is called hasp. तो ये सारी चीजें आपके आसपास होती हैं, बस आपको पता नहीं होता है। तो हम हर चीज को बड़े अच्छे तरीके से डिस्कस करेंगे, बहुत मजा आएगा। आपको बस एक काम करना है, लगातार क्लासेस को अटेंड करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है एक एंटोनिम जो कि होना चाहिए वर्ड एडवर्ट इनएडवर्टेंट का, इनएडवर्टेंट, ठीक है। आपको बताना है इसका एंटोनिम क्या होगा, यहां पर आना चाहिए। तो everyone likes to speak in a clear and, अच्छा यहां पे एंड लिखा है और एंड के साथ खास बात यह है कि एंड के आगे जैसा वर्ड होगा पीछे भी वैसा ही वर्ड होगा, यानी अगर ये पॉजिटिव है तो यहां पर भी पॉजिटिव आएगा। इसका मतलब ये हुआ कि इनएडवर्टेंट एक नेगेटिव वर्ड हो गया, करेक्ट। तो अनइंटेंशनल, इनएडवर्टेंट का बेसिकली मतलब होता है अनइंटेंशनल, तो ये तो हो गया सिमिलर, ये तो नहीं होगा। पीविश, डेलिबरेट और इम्पियस, सो बेसिकली पीविश भी नहीं होता है, राइट आंसर is deliberate यानी जानबूझ करके, इनएडवर्टेंटली मतलब एक्सीडेंटली, और डेलिबरेट मतलब जानबूझ करके, इम्पायस भी नहीं होगा। बाकी वर्ड्स के मीनिंग क्या है मैंने वो भी आपको लिख करके दे दिए हैं। अनइंटेंशनल सबको पता है। पीविश का मतलब होता है एक पर्सन जो कि बहुत जल्दी अनॉयड हो जाए, बहुत जल्दी गुस्सा हो जाए या बहुत जल्दी इरिटेट हो जाए, राइट। सो एक और वर्ड हम यहां पर यूज करते हैं, this is called cantankerous, और ये एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, डेलिबरेट जानबूझ करके सबको पता है। Then there is a word impious, that means जब कोई स्पेशली रिलीजियस या सेक्रेड थिंग्स में रिस्पेक्ट को लैक करता है, यानी if somebody is there जो रिलीजियस एक्टिविटीज में या सेक्रेड थिंग्स में रिस्पेक्ट नहीं करता है, ठीक है। सारे वर्ड्स इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से, तो आपको हर चीज दिमाग में होना चाहिए। नेक्स्ट आपको बताना है स्पॉट द एरर, तो it is Shyama is more taller, तो ये वाला पार्ट है जो अंडरलाइंड है, ठीक है। आपको बताना है कि क्या करेक्ट होगा, तो टॉल बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि यहां पर देखो श्यामा एक वर्ड दिया है, दूसरा दिया है हर सिस्टर, तो कंपैरिजन हो रहा है, राइट।
और आप सब लोग जानते हैं कि कंपैरिजन के केस में अगर दो लोगों में कंपैरिजन है तो हम कंपैरेटिव डिग्री को यूज करते हैं जिसमें मोर या फिर ई आर लगाते हैं, और अगर दो से ज्यादा में कंपैरिजन होता है then we use superlative degree और इसमें हम मोस्ट या फिर ई एस टी लगाते हैं, करेक्ट। तो दो लोगों में है तो मोस्ट टॉलर होगा नहीं, टॉलेस्ट होगा नहीं, so right answer is only taller, क्योंकि जब ई आर लग सकता है तो हम मोर नहीं लगाते, ठीक है ना। Next, the following sentence has been divided into parts, one of them may contain an error. तो आपको देखना है कि कहां पर एरर है। Statement starts from here, hooray there is the toy what I was looking for as my birthday gift. अब ध्यान से देखो, अगर इस स्टेटमेंट को पढ़ोगे, hooray there is the toy, there is the toy, तो मतलब ये एक डेफिनेट कॉन्टेक्स्ट में आ रहा है, ठीक है। ये लाइन करेक्ट है, इसमें कोई इशू नहीं है, इसको हटा देंगे। What I was looking for, अब देखो यहां पर लिखा है व्हाट, एक रिलेटिव प्रोनाउन है, लेकिन हमें यह भी पता है कि अगर आप थोड़ा डेफिनेट कॉन्टेक्स्ट में बात करते हो तो रिलेटिव प्रोनाउन के तौर पे हम दैट का यूज करते हैं, व्हाट का नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट आपको बताना है parts of following sentence have been given as an option, as options, select the option that contains an error. The politician was accused of accepting bribes and lied about it to public. देखिए द पॉलिटिशियन वाज, ये पास्ट में है तो सिंगुलर और प्लूरल का कोई कॉन्टेक्स्ट नहीं है। अक्यूज के साथ में ऑफ आता ही आता है तो यहां पर भी कोई इश्यू नहीं है, ठीक है ना। एक्सेप्टिंग ब्राइब्स, तो एक्सेप्टिंग ब्राइब्स ये बिल्कुल ठीक है। आगे लिखा है एंड, तो आप सभी को पता है कि एंड के पहले जैसी सिचुएशन होती है बाद में भी वैसी ही होनी चाहिए। तो ऐसा कैसे हो जाएगा कि एक जगह पर आईएनजी फॉर्म दी हुई है और दूसरी जगह पर पास्ट फॉर्म दी हुई है? This should not be done. तो it should be lying about, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा third option, not lied, it should be lying about. देखो मैं बहुत सिंपल तरीके से सारे के सारे एक्सप्लेनेशंस दे रहा हूं और यही आपकी अप्रोच एग्जामिनेशन हॉल में होनी चाहिए, ठीक है। Next, most appropriate synonym for the given word and the given word is paragon. तो पैरागॉन हम कहते हैं किसी भी ऐसे पर्सन को जो अपने क्षेत्र में पायनियर रहा हो या उसने बहुत बड़े लेवल का काम कर दिया हो, एक तरह का बेंचमार्क सेट कर दिया हो, तो it is basically a positive word. अब एक पॉजिटिव का जो सिनोनिम है वो पॉजिटिव ही होना चाहिए, तो ट्रांजिएंट नहीं होगा क्योंकि ट्रांजिएंट मतलब something which is temporary, short term lived, ठीक है। एपिटमी बिल्कुल सही है क्योंकि इसका मतलब होता है एक तरह की मिसाल, और पैरागन का भी यही मतलब होता है। एसोसिएट नहीं होगा, ग्रम्पी इज द पर्सन जो बहुत ही इजीली अनॉय हो जाता है, जो अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था। नेक्स्ट आपको बताना है पीक्यूआरएस वाले क्वेश्चंस हैं ये, और आपको रीअरेंज करना है option A B C D, इस तरह से रीअरेंज करना है कि इसका एक मीनिंगफुल सेंस बन जाए। तो मैंने आपको बताया है कि पैराजंबल के questions we always start with the options. तो यहां पर ऑप्शंस क्या कह रहे हैं बहुत ध्यान से देखिएगा। या तो पहली लाइन बी होगी, पहली लाइन या तो बी होगी, राइट, या फिर पहली लाइन सी होगी, डी हो सकता है या फिर बी हो सकता है, करेक्ट। तो आपको बस इतना सा ही देखना है और यहीं से चीजें हो जाएंगी, ठीक है ना।
अब देखिए, क्या बी पहली लाइन हो सकती है? हो सकती है। क्या डी पहली लाइन हो सकती है? D is starting with with her degree in hand, ये हर आ गया। अब हर प्रोनाउन है, यानी किसी ना किसी के बारे में बात होनी चाहिए पहले, तो डी से तो शुरुआत नहीं होगी, तो third option is ruled out. क्या सी से शुरुआत हो सकती है? सी कह रहा है along the way she encountered, again she आ गया एक प्रोनाउन, मतलब इससे पहले कोई नाउन आना चाहिए, क्योंकि आप लोग जानते हो कि पहले नाउन आएगा फिर प्रोनाउन आएगा, इसका मतलब सेकंड ऑप्शन भी रूल्ड आउट हो गया। तो अब ये बात कंफर्म हो चुकी है कि बी से ही शुरुआत होगी। बी में बात कर रहा है Sara had always dreamed of travelling the world but she never had the opportunity to do so until she graduated from the college. Graduate होने की बात हो रही है, तो बी के बाद में ए आना चाहिए या बी के बाद में डी? चेक करते हैं। डी कह रहा है with her degree in hand she set off on a backpacking. तो भाई कॉलेज की बात हुई ग्रेजुएशन की, फिर डिग्री हाथ में आई, उसने बैकपैक किया और निकल पड़ी। क्योंकि ए कह रहा है थ्रू these experiences, क्योंकि अभी तक तो कोई एक्सपीरियंस हुए ही नहीं है, इसका मतलब राइट आंसर बनेगा बी के बाद में डी, और अगर बी के बाद में डी है तो right answer is fourth option. इस तरह से आपने अप्रोच करना था। Next, appropriate synonym for the bracketed word. Bracketed word is given crux, और बड़ा सिंपल सा वर्ड है। The playwright borrowed the dash, the playwright borrowed dash of plot from Shakespeare. तो क्रक्स का मीनिंग प्री पील नहीं होता है, एसेंस होता है या सेंट्रल आइडिया होता है, मेन थीम होता है, ठीक है। So right answer would be here essence, that means the crucial aspect of something. Subsistence भी नहीं होगा, ब्लूप्रिंट भी नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट आपको बताना है one word substitution for the given details. It is an imperfection, blemish और अ क्रैक। तो नेगेटिव ही होना चाहिए कुछ वर्ड। फ्लॉन्ट का मतलब होता है जब कोई शो ऑफ करता है, यानी pretentious, somebody tries to pretend. Fleck या फ्लॉ या फ्ली, तो फ्लेक बेसिकली कुछ तरीके के पैचेस होते हैं, धब्बे से पड़ जाते हैं। अभी मैं दिखाऊंगा आपको, कई बार आपने देखा होगा कुछ लोगों के चेहरे पर धब्बे आ जाते हैं, कहीं मान लो कोई जल गया, तो जब जल गया, मान लो हाथ जल गया या गाल पे कहीं कुछ जल गया, अगर गर्म तेल पड़ गया, गर्म पानी पड़ गया, तो what happens कि वो जो जले हुए के मार्क्स वो जाते नहीं है, उसी को फ्लेक कहते हैं। फ्लॉ मतलब यही, right answer would be flaw. Flea होती है एक तरीके की टिक जो मतलब उड़ती है, मक्खी जैसे होता है वैसे हम बोलते हैं। तो right answer is third option, ठीक है। यहां पे सारे के सारे मीनिंग्स भी मैंने दिए हुए हैं, अब देख लीजिएगा। ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। Next, select the most appropriate synonym for the underlined word. Underlined word है यहां पर प्रोक्रेस्टिनेशन। चाहो तो स्टेटमेंट पढ़ लो, क्योंकि अगर शब्द मिल चुका है तो वैसे भी चीजें पता ही चल जाएंगी। He lost the golden opportunity due to his habit of procrastination, मतलब उसने एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी खो दी अपनी हैबिट की वजह से, तो हैबिट तो कुछ नेगेटिव ही होगी। इनडिसाइसिवनेस बेसिकली होता है when a person is not able to make decisions about something, तो यस ये एक आंसर हो सकता है। इंक्विजिटिवनेस, लास्ट में एन ई डबल एस हो तो मतलब वो नाउन होगा।
इंक्विसिटिवनेस का मतलब होता है जब कोई बहुत ही ज्यादा किसी चीज के बारे में क्यूरियस होता है और बार बार क्वेश्चंस करता है कि ये क्या है, ये कैसे होता है, तो इस तरह की कई बार आपने देखा होगा ना, बहुत ज्यादा क्यूरियोसिटी होती है लोगों में, this is called inquisitiveness. Impulsiveness होता है, ये तो आंसर नहीं होगा। इंपल्सिवनेस का मतलब होता है जब कोई व्यक्ति बिना सोचे विचारे काम कर दे, उसको हम बोलते हैं इंपल्सिवनेस, लाइक अविवेकी। सबमिसिवनेस भी नहीं होता है इसका राइट आंसर। इसका मतलब होता है दब्बूपन, या जब किसी व्यक्ति के अंदर एक ऐसी you know trait होता है कि वो दब के रहता है या दबा के रहता है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में हम बोलते हैं, ठीक है। Shyam does not intervene in others affairs, तो श्याम जो है दूसरों के अफेयर्स में क्या नहीं करता है, आपको बताना है सिनोनिम। तो स्पीक, तो ये तो नहीं होगा, ट्रबल नहीं होगा, हेल्प नहीं होगा, राइट आंसर is medal. तो इंटरवीन का मतलब होता है इंटरफेयर करना, तो दोनों एकदम सेम है, राइट आंसर। नेक्स्ट आपको बताना है कि यहां पे जो ब्रैकेट में वर्ड है उसका उससे मिलता जुलता कौन सा शब्द इस ब्रैकेट में आना चाहिए। Select the most appropriate synonym of the bracketed word in the following sentence. तो ब्रैकेटेड वर्ड है इंप्लाइज, आपको बताना है कि इन चार ऑप्शंस में से ऐसा कौन सा वर्ड है जो इंप्लाई का सिनोनिम है। तो अल्यूड्स का मतलब होता है हिंट करना इनडायरेक्टली, या फिर इंसिनुएट करना। इंसिनुएट मैंने एडवांस लेवल वर्ड बता दिया है, और बेसिकली इसी का मतलब होता है इंप्लाई करना, तो राइट आंसर यही हो जाएगा। डिसीव का मतलब होता है धोखा देना, नहीं होगा। एम्बेलिश का मतलब होता है सजावट करना, डेकोरेशन डेकोरेशन करना नहीं होगा। जैसे कि केक पर आपने देखा होगा जो बेकर्स होते हैं वो केक पर डिजाइन बनाते हैं, तो वो एम्बेलिश करना होता है, एप्रीहेंड नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे अगेन स्पॉट दी एरर है, सॉरी स्पेलिंग एरर है, देखते हैं। The following sentence has been split into four segments, आपको स्पेलिंग बतानी है। तो यहां से देख लेते हैं, थाउजेंड्स ऑफ एनिमल्स, ये बिल्कुल करेक्ट है, ये आंसर नहीं होगा। एवरी डे करेक्ट है, ये आंसर नहीं होगा। आर स्लॉटर्ड, ये राइट आंसर है, क्योंकि स्लॉटर्ड की स्पेलिंग में ये आता है, ठीक है ना। मतलब स्लॉटर्ड का बेसिकली मीनिंग क्या होता है, जब उनको वो जो आपने देखा होगा कसाई घर जो होता है, स्लॉटर हाउस उसको कहते हैं, वही है। Next, Piyush is inexperienced in leather industry. अब ध्यान से देखो, इस अंडरलाइन वर्ड का आपको बताना है एक ईडियम, ठीक है। अब देखो यहां क्या लिखा है, इनएक्सपीरियंस्ड। अगर किसी भी वर्ड की शुरुआत में इन आ जाए तो मतलब वो नेगेटिव हो जाता है। देखो अगर आपको लग रहा है कि मैं थोड़ा स्पीड में चल रहा हूं तो आप एक काम कर सकते हो, जब भी एक नेक्स्ट क्वेश्चन आए तो आप तुरंत वीडियो को पॉज कर दो, पहले उसको खुद सॉल्व करो और फिर एक्सप्लेनेशन देखो, ठीक है। तो इनएक्सपीरियंस का मतलब क्या हो सकता है, इन ग्रेट हैंड्स, तो ये तो नहीं होगा, ग्रेट पॉजिटिव साउंड कर रहा है, कुछ नेगेटिव सा आना चाहिए। हैंग फायर भी नहीं होता है, सोर थंब नहीं होगा, sore thumb is used for someone जब किसी को कुछ नेगेटिव कॉन्टेक्स्ट में कहा जाता है। तो right answer is a green horn, मतलब कोई फ्रेशर पर्सन। ग्रेट हैंड्स का मतलब होता है well cared for, hang fire मतलब किसी चीज को डिले करना या हेजिटेट कर देना, ठीक है।
Then number 16 आपको बताना है, जंबल्ड करने हैं, ये जंबल्ड ऑर्डर में दिए हैं, आपको रीअरेंज करना है। अगेन ऑप्शन से शुरुआत होगी और ऑप्शंस के हिसाब से पहली लाइन तो E E and E and E, तो ई तो कंफर्म हो गया, इसमें कुछ नहीं कर सकते। E is talking about Forbes wanted. अब अगर वांटेड लिखा है तो इसके आगे या तो नाउन होना चाहिए या तो फिर टू प्लस वी वन होना चाहिए। तो Forbes wanted, sorry Forbes wanted the current five rate, C आ सकता है क्या? नहीं आ सकता, कोई मीनिंग नहीं बन रहा। क्या बी आ सकता है? Forbes wanted to a single flat rate, नहीं ये भी नहीं होगा, कोई मीनिंग नहीं बन रहा। क्या डी आ सकता है? फोर्ब्स वांटेड बाय नैरोइंग, ये भी कोई कॉन्टेक्स्ट नहीं बन रहा। ई ई चेक करते हैं, Forbes wanted to simplify filing tax, क्या ये हो सकता है? Forbes wanted to something, wanted something, and what is that something, सबको पता ही चल गया होगा यहां पर, तो सिंपल था, बोलिए यस और नो। तो yes, fourth is the right answer. Next, select the option that expresses the given sentence in passive voice. सबसे ज्यादा आसान चीज होती है ये, कुछ नहीं करना होता आपको। सबसे पहले ये देखना है कि जो क्वेश्चन दिया है वो ए टू पी है या फिर पी टू ए है, बस टेंस को चेंज करना होता है, मतलब टेंस को नहीं, टेंस के फॉर्म को चेंज करना होता है। तो यहां लिखा है किल्ड, किल्ड मतलब पास्ट, तो बस आंसर में देखना है वॉज या वर, तो वॉज बीइंग आईएनजी आएगा नहीं क्योंकि we to था, इज आएगा नहीं क्योंकि ये प्रेजेंट टेंस होता है, वॉज किल्ड आंसर हो जाएगा, हैज नहीं आएगा, तो बस बात खत्म हो गई। Third is the right answer, बस इतना ही करना होता है। नेक्स्ट आपको बताना है कि पैसिव वॉइस क्या बनेगा इस स्टेटमेंट का जो कि एक्टिव है, बस वही काम करना है। आपको देखना है कि जो वर्ब का टेंस है वो क्या है। यहाँ पे आस्क्ड लिखा है, आस्क्ड मतलब पास्ट टेंस, तो आंसर में वॉज या वर आएगा और कुछ भी नहीं आएगा। वॉज यहां पर है तो this can be the right answer, is being नहीं होगा। Question asked by the student to teacher, ये गलत है, स्ट्रक्चर ही गलत है, क्योंकि क्या पूछा है स्टूडेंट ने, पूछा है क्वेश्चन, तो शुरुआत होगी a question was asked, A में था, विल नहीं आएगा, तो right answer is option number A. देखो कितने आसानी से, कितने मजेदार तरीके से आप क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर सकते हो। Next you have to tell the most appropriate option, तो बेसिकली ये स्पेलिंग एरर वाले क्वेश्चंस हैं। पीपल वर डैश, तो पहली बात इवैक्यूएटेड नहीं होता है, इवैक्यूएटेड होता है, के नहीं आता है, राइट। सो इवैक्यूएटेड मतलब second is the right answer. और इवैक्यूएट का मतलब होता है रेस्क्यू करना, जैसे कहीं कोई आपदा आती है तो लोग फंस जाते हैं, तो उनको जब बचा के निकाला जाता है, this called, this is called evacuated. अब एक बात बड़ी अच्छी है यहां पर समझने लायक कि अगर नेचुरल डिजास्टर या कोई एक कैलेमिटी, नेचुरल एक्टिविटी है, वहां से बचाने को रेस्क्यू कहते हैं। मान लो कोई पहाड़ों पे घूमने गया और वहां पे ना वो हो गया, लैंडस्लाइड हो गया या बाढ़ आ गई, तो वहां से जब लोगों को बचाया जाएगा उसे हम रेस्क्यू कहेंगे।
जबकि इवैक्यूएट होता है जब किसी को मैन मेड एक्टिविटीज से बचाया जाए, मतलब आप कहीं घूमने गए थे और वहां पर टेररिस्ट अटैक हो गया, हॉस्टेज बना लिया गया, तो वहां से उसको बचा करके लाने को इवैक्यूएट कहेंगे, बट दोनों ही सिमिलर वर्ड्स हैं। आगे बढ़ते हैं, आपको बताना है पैराजम्बल। तो पहली लाइन या तो डी होगी या तो ए डी, यही ए या फिर डी हो सकता है। तो let us सी कि क्या डी हो सकता है। Recycling industries are working hard, तो यस डी हो सकता है, लेकिन हमें वेरीफाई करना पड़ेगा कि क्या डी हो सकता है, ए हो सकता है। Electric waste is huge challenge to the world. अच्छा ध्यान से देखो, ये एक जनरलाइज्ड टोन में बात कर रहा है, राइट, जनरल सी टोन है, ये स्टेटमेंट जनरलाइज्ड है, बोलो हाँ या ना। जबकि सेकंड uh, जो जो लास्ट ऑप्शन है ये थोड़ा सा स्पेसिफिक हो रहा है, recycling industries are working hard to reduce the burden of waste. सबसे पहले बोला गया कि जो वेस्ट है वो चैलेंज है, और उसके बाद में कह रहा है कि कुछ लोग उसको सफर कर रहे हैं किसी चीज को, तो शुरुआत ए से होगी, डी से नहीं होगी। इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए नहीं बनेगा राइट आंसर, और बट लेकिन ना, हाँ ए फर्स्ट नहीं होगा और थर्ड भी नहीं होगा, ए से शुरुआत होगी, ये कंफर्म है। अब आपको ये देखना है कि ए के बाद में बी आएगा या फिर डी आएगा, चेक करके देखते हैं। बी कह रहा है but the unrequired purchase by consumers can not be halted. A के बाद में ये थोड़ा सा अब्रप्ट लग रहा है, तो right answer would be A and D, और A and D fourth option में है, ठीक है, तो fourth is the right answer. आगे बढ़ते हैं। In the following passage some words have been deleted. तो ये बेसिकली क्लोज टेस्ट है और इस तरह के क्वेश्चंस को करने का एक अलग ही तरीका होता है। देखते हैं, सबसे पहला काम आप ये कर लो, एक बार ऑप्शंस पे नजर डाल लो, क्लोथ, शॉपिंग, शुगर, ज्वेलरी। थोड़ा अंदाजा लग गया शॉपिंग के बारे में कुछ हो सकता है, कपड़ों के बारे में हो सकता है, खरीदारी के बारे में कुछ हो सकता है। देखते हैं, unlike her all the housewives who went to the Kalpataru supermarket in Bengaluru had one great ambition. ठीक है, तो सुपरमार्केट में जा रहे हैं जो लोग, उनका एक एम्बिशन है, वो क्या है? To be the lucky customer who did not have to pay for her dash. एक लकी कस्टमर जिन्हें अपनी कुछ चीजों के लिए खरीदारी नहीं पता किस चीज के लिए, लकी uh, फील हो, मतलब उन्हें कुछ पे ना करना पड़े, तो for her clothes, shopping, sugar या ज्वेलरी। तो देखो शुगर और ज्वेलरी तो होगा नहीं, क्योंकि अगर आप हो और आपका सपना है कि यार एक दिन मुझे ऐसा मिल जाए जिस दिन मैं किसी मार्केट में, सुपर मार्केट में जाऊं और मुझे कुछ भी पे ना करना पड़े, तो आप कोई एक चीज थोड़ी ना लाओगे, फिर तो जितनी पॉसिबल चीजें होंगी वो सब ले आओगे। तो यहाँ पे हमें एक जनरलाइज्ड आंसर चाहिए, तो shopping would be a better answer, not clothes, क्योंकि शॉपिंग में क्लोथ्स भी आ जाएगा, शुगर भी आ जाएगा, ज्वेलरी भी आ जाएगा। तो हमें यहां से अंदाजा लग चुका है कि किस बारे में। नेक्स्ट सेकंड नंबर कह रहे हैं, it said remember once a week one of our customers get free goods, this may be your. तो हफ्ते में एक बार सुपरमार्केट कहता है कि हफ्ते में एक बार हमारे कस्टमर्स को फ्री सामान मिलता है, तो this may be your what, easy day no, smart day no, happy day no, lucky day, है ना, लकी डे ही होगा।
सिंपल है। Next, for several weeks Mister Batliwala hoped like many of our friends. तो कई हफ्तों तक कोई मिस्टर बाटलीवाला है वो बहुत उम्मीद में थे, जैसे उनके बाकी दोस्त थे, टू बी द लकी। तो वो चाह सोच रहे थे कि मैं भी लकी हो जाऊं। तो यहां पे लिखा है, अच्छा सॉरी मिसेस लिखा है, सो सेलर नहीं होगा, right, it should not be day, not women, it should be customer, lucky customer, right, ठीक है ना। तो ठीक है, दिस इज डन। अगले पे आते हैं, number 4 is talking about would approach her and say madam this is your lucky day. तो देखो लकी डे यहां पर भी था, लकी डे आ गया, correct. Dash in your basket is free, तो आपकी जो बास्केट में जो भी कुछ है वो सब फ्री है। तो सैंपल होगा नहीं, पैकेट्स होगा नहीं, प्रोडक्ट्स या फिर एवरीथिंग। तो यहां पर लिखा था एक कॉन्टेक्स्ट में कि जो भी आपने खरीदा है, तो मतलब better answer would be everything, ठीक है ना। तो ठीक है, जनरलाइज्ड आंसर लेंगे। नेक्स्ट नंबर 25 में कह रहा है Batliwala went to supermarket and bought only tea. She went to the cash desk when the manager of the supermarket comes up and said, came, uh, come up and said, you are our lucky customer and everything in your basket is dash. तो एक्सपेंसिव नहीं होगा, चीप नहीं होगा, योर्स और फ्री, तो इट शुड बी फ्री, क्योंकि योर्स तो वैसे भी हो ही जाएगा। तो आशा करता हूं आप सब लोगों को समझ में आया होगा कि किस तरह से हमें पेपर में क्वेश्चंस को सॉल्व करना चाहिए। बहुत आ, मतलब SSC के जितने भी एग्जाम्स हैं ना, बड़े आ, बहुत कॉमन सेंस वाले होते हैं। तो यहाँ पर आपको पढ़ने के लिए या कुछ you know extra चीजें नहीं चाहिए होती हैं, सिंपल सी बातें होती हैं, सिंपल तरीके से आपको पेपर सॉल्व करना होता है। आशा करता हूं आप सब लोगों को सारी बातें समझ में आई होंगी। अभी के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट जो हमारी क्लास होगी प्रोबेबली वो हम लाइव क्लास रखेंगे और फिर लाइव सेशंस में आपसे ज्यादा अच्छे से इंटरेक्शन हो पाता है। बाकी कुछ प्रॉब्लम है, कुछ कंफ्यूजन है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और आप इस तरह की रिकॉर्डेड क्लासेस पसंद करेंगे या फिर लाइव क्लासेस पसंद करेंगे, आपके लिए बेटर क्या रहेगा ये भी आप जरूर बताइएगा। ठीक है, 40 दिन का शेड्यूल मैंने आपको बता दिया है, ये टेंटेटिव है, चेंजेस हो सकते हैं, डिपेंड करता है एग्जामिनेशन कब है, उसके हिसाब से हम चेंजेस कर देंगे। हमारा पर्पस ये है कि आपका पूरा का पूरा सिलेबस जो है प्रैक्टिस पर्पस से, प्रैक्टिस करने की आ, आ, मतलब इंटेंशन से हम इसको यहां पर कवर अप कराते हैं। तो बस आप रेगुलर बेसिस पे रहिएगा। Study IQ is known for the quality content, quality teaching. आपको पता है यहाँ पर सिर्फ पढ़ाई होती है, कोई फालतू की बात नहीं होती है, टू द पॉइंट बात होती है। आपको लास्ट मोमेंट पे सिर्फ इसी चीज की जरूरत है। सो, मेरा नाम है अमन जायसवाल, इसी के साथ मैं आपसे अलविदा लूंगा आज की क्लास में। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you so much, bye, take care, tata.
StudyIQ Bank and SSC, शुरुआत से सफलता तक।